समझते चलेगा। बेसिक्स का हमें क्या क्या यूज़ है PERCENTAGE में, ये चीज समझते हैं। PERCENTAGE क्यों चूज किया गया? क्योंकि आपको पता है कि अरिथमेटिक में दो चैप्टर्स ऐसे हैं जो सभी चैप्टर्स के कोर हैं, जैसे कि PERCENTAGE और रेशियो। हम PERCENTAGE की यूज कई सारे चैप्टर्स में करते हैं और रेशियो का यूज हम कई सारे चैप्टर्स में करते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको PERCENTAGE पढ़ाऊँगा, फिर हम आपको रेशियो पढ़ा देंगे, तो आपके लिए दो बड़े चैप्टर्स हम पूरी तरीके से खत्म कर देंगे। इसके बाद बचे हुए सारे चैप्टर्स हम यूट्यूब पर करा देंगे। अब PERCENTAGE में सबसे पहले बेसिक जो आपके पास किसी भी एग्जाम में हर जगह पे पूछा जाता है और जो बेसिक्स आपको पता होनी चाहिए, लगभग लगभग सभी बच्चों को पता होगा, वो क्या पता होगा कि अगर कहीं भी मेरे पास एक PERCENTAGE लिखा है, इसका मतलब होता है एक बटा सौ। सबको पता है भाई साहब ये बात। अब कहेंगे कि सर हमारे मन में ये बात कैसे आ गई कि हम एक बटे सौ जान जाएँगे, तो हमने कहा परसेंट हम पढ़ रहे हैं ना, और परसेंट का मतलब होता है हर सेंट में एक, परसेंट हर सेंट में कितने उस चीज की वैल्यू है। तो एक परसेंट यानी कि परसेंट, सेंट मतलब सौ में एक, तो परसेंट का मतलब क्या हो जाता है सौ में उस चीज की वैल्यू। जैसे मैंने कहा भाई साहब दो परसेंट का मतलब क्या होगा, तो सौ में दो, या हम इसको बोल सकते हैं पचास में एक, हम दोनों चीज बोल सकते हैं, लेकिन हम परसेंट को सौ में ही लेकर चलते हैं, बाद में हम उसको काट पीट के अपना कुछ भी हिसाब से बना सकते हैं। मैंने कहा तीन PERCENTAGE का मतलब क्या होगा, आप कहोगे सर जी सौ में तीन, यानी कि तीन बटे सौ, यानी PERCENTAGE का मतलब होता है बाई हंड्रेड, यानी कि हम सौ से डिवाइड करते हैं, और इसको हम कई सारे जगहों पर इंटू वन अपान हंड्रेड भी बोलते हैं कि हम एक बटे सौ का मल्टीप्लाई करते हैं, दोनों चीजें बोल सकते हैं। चलिए अब हम आते इसी चीज का उल्टा करते हैं। उल्टा करने का मतलब हो गया, जैसे मेरे पास लिखा है कि आपके पास एक बटे पचास, इसको PERCENTAGE में चेंज करो, ये तो रेशियो लिखा हुआ है, इसके आगे PERCENTAGE तो लिखा नहीं है, इसको PERCENTAGE में चेंज करिए तो कैसे करेंगे हम लोग, सौ का मल्टीप्लाई करते हैं बस, यानी कि दो प्रतिशत आ जाएगा। बिल्कुल भैया चैप्टर वाइज ही चल रहा है और बढ़िया चैप्टर वाइज होगा, इसके लिए आप बिल्कुल परेशान मत होइए, जबरदस्त और शानदार चैप्टर वाइज होगा। तो अगर मुझे किसी चीज को PERCENTAGE से रेशियो में चेंज करना होगा तो सौ का हम डिवाइड करेंगे, लेकिन अगर किसी चीज को रेशियो से PERCENTAGE में चेंज करना होगा तो सौ का मल्टीप्लाई करेंगे। क्या आपको PERCENTAGE का ये बेसिक पॉइंट सभी को समझ में आया है? और यहीं से एक आध क्वेश्चन कभी कभार पेपर में देखने को मिल जाते हैं, इस चीज को ध्यान रखिएगा। अब कई सारी चीजें आपके पास क्लियर होनी चाहिए, जैसे वन बाई वन का मतलब कितना PERCENTAGE होता है। मैंने सिंपल सा आपके सामने लिख दिया कि अंकिता, प्रमोद, राहुल, अविनाश, सभी लोग जल्दी से बताइए कि वन बाई वन का मतलब कितना PERCENTAGE होता है, सबके आंसर आने चाहिए। वन बाई टू का मतलब कितना PERCENTAGE होता है, लगभग सभी के आंसर आने चाहिए। वन बाई थ्री का मतलब कितना PERCENTAGE होता है, ऐसे सुस्त वाला मजा नहीं आएगा, भयंकर तरीके से लगातार कमेंट आने चाहिए, है ना, जबरदस्त वाले।
वन बाई फोर का मतलब कितना PERCENTAGE होता है? सबके आंसर आने चाहिए। गजब, बढ़िया भाई रिंकू। वन बाई फाइव का मतलब कितना PERCENTAGE होता है? सबके आंसर आने चाहिए। सूरजीत, रिंकू, सूरज, बाबुल, बहुत बढ़िया। वन बाई सिक्स का मतलब कितना PERCENTAGE होता है? तो अच्छा ठीक है, हमने क्या पूछा, कितना PERCENTAGE होता, मुझे PERCENTAGE जानना है। तो परसेंट जानने के लिए सौ का मल्टीप्लाई करेंगे तो सीधे सीधे ये सौ प्रतिशत होगा। सौ का मल्टीप्लाई करेंगे तो दो से कट जाएगा, ये पचास प्रतिशत होगा। सौ का मल्टीप्लाई करेंगे कटेगा नहीं तो इसको मैं तैंतीस एक बटे तीन लिखूँगा, सौ बटे तीन आ गया। सौ का मल्टीप्लाई करेंगे कट जाएगा, सीधे सीधे ये पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा। सौ का मल्टीप्लाई कर देंगे सीधे सीधे ये बीस प्रतिशत हो जाएगा। और सौ का मल्टीप्लाई करोगे तो कटेगा ये नीचे तीन ही ऊपर पचास, और पचास बटे तीन को सोलह दो बटे तीन लिख सकते हैं। क्या PERCENTAGE की ये बात सभी बालक बालिकाओं को अच्छे से समझ में आई? अरे हाँ या ना? अब इसी तरीके से ये सीरीज यहीं पे खत्म नहीं हो पाती है, ये सीरीज बहुत आगे तक जाती है। जैसे मेरे पास एक बटे छह लिखा हुआ है, एक बटे सात हो जाता, एक बटे आठ हो जाता, एक बटे नौ हो जाता, एक बटे दस हो जाता, ये सीरीज आगे से आगे बढ़ती चली जाती है, इसमें कोई भी बड़ा इशू नहीं है। लेकिन हम इस चीज को क्यों पढ़ रहे हैं यार, ये तो हर बच्चे को आता है, है कि नहीं? आपको भी आता, हमको भी आता, सबको आता, हम ये चीज क्यों पढ़ रहे हैं? अच्छा मुझे जल्दी से बताओ कि एक बटे बारह को अगर मुझे PERCENTAGE में लिखना होगा तो मैं कितना लिखूँगा? जितने भी बच्चों को पता है सभी के सभी जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अभय, प्रमोद, सभी के कमेंट आ रहे हैं कि अगर मुझे कहीं भी एक बटे बारह लिखना होगा तो मैं इसको परसेंट में कैसे लिखूँगा, कितना PERCENTAGE लिखूँगा, क्या लगता है जनता को? अच्छा ठीक है, आपने कहा सर आपने परसेंट पूछा ना, यहाँ पे सौ का मल्टीप्लाई कर दो, चार तिया बारह, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस बटे तीन यानी आठ एक बटे तीन होगा। आया किसी का आया था कि नहीं आया था? राहुल का आया था, दीपिका आया था, अब्दुल आया था, बहुत बढ़िया। आठ एक बटे तीन होगा, कोई इसमें दिक्कत परेशानी नहीं। तो पेपर में लल्लू पुंजू क्वेश्चंस का जमाना तो चला गया। वो आपसे कहेगा गुरुदेव एक बटे बारह ना बता के जरा पांच बटे बारह बताओ क्या आएगा। अब जल्दी से बताओ, क्वेश्चन में आपने उसने ये पूछ लिया कि साहब एक काम करो एक बटे बारह ना बता के पांच बटे बारह जरा बताओ कितना आएगा, कितना आ पाएगा भाई साहब? अब जरा यहां पे समझना, अगर एक बटे बारह होता है तो मैं उसको आठ एक बटे तीन बोलता हूं। पांच बटे बारह है यानी कि पांच का मल्टीप्लाई होगा। अब पांच का मल्टीप्लाई तो सिर्फ एक जगह करेंगे नहीं, हम पांच का मल्टीप्लाई इस आठ में भी करेंगे, इस एक में भी करेंगे। तो आठ पंचे चालीस और पांच इकन्नम पांच बटे तीन। अब ऊपर का जो अंश है वो तो बड़ा हो गया, न्यूमरेटर बड़ा हो गया, तो भैया इसको और सिंप्लीफाई करो।
इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो तीन एक नम तीन और दो पाँच बटे तीन, तो इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो इकतालीस दो बटे तीन प्रतिशत आएगा। क्या जनता को सारी बात समझ में आई है? किसी का आया था, मीना कुमार का आ चुका है, यहाँ पे राहुल का आ चुका है, सूर्यजीत का आ चुका है, प्रियांश का आ चुका है भैया, लेकिन प्रियांश गलत है, बाकी सब बच्चे गलत है, ठीक है, बढ़िया। तो इकतालीस दो बटे तीन कैसे आया, क्या सबको ये बात समझ में आ रखी है? कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं ना? ठीक है, आओ मैं एक और पूछता हूं। एक बटे आठ को मैं PERCENTAGE में कितना लिखूंगा, जल्दी से बताइए। एक बटे आठ को मैं PERCENTAGE में कितना लिखता हूं, क्या लगता है आपको कि हम एक बटे आठ को हम PERCENTAGE में कितना लिखते हैं? और किसके मन में क्या प्लानिंग चल रही है? एक बटे आठ को हम PERCENTAGE में कितना लिखते हैं? और कुछ और सोचा आप लोगों ने? आओ जरा देख लेते हैं। आप कहोगे सर सौ का मल्टीप्लाई कर दो, चार दूनी आठ और पच्चीस चौका सौ, पच्चीस बटे दो का मतलब बारह दूनी चौबीस, एक पच्चीस बटे दो। अरे यही तो बोलते हो। लेकिन मान लो गुरुदेव आपसे आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया कि पांच बटे आठ बताओ, क्या पूछ लिया कि पांच बटे आठ बताओ। अब बताओ जल्दी से क्या आने वाला है पांच बटे आठ का मतलब। और यार इतने कम में लाइव में कैसे मजा आएगा ये तो बताओ, थोड़ा सा जबरदस्त शेयर नहीं होगा तो मजा कैसे आएगा बताओ, है ना। पांच बटे आठ का मतलब क्या होता है, अब देखो जरा सा, देखो गड़बड़ हो रहा है सभी के, सभी के गड़बड़ हो रहा है। कैसे काम चलेगा दादा? पांच बटे आठ का मतलब पांच का मल्टीप्लाई, तो बारह पंचे साठ और पांच इकन्नम पांच, साठ पांच बटे दो। क्या ये सही है? ऊपर वाला ज्यादा नहीं, इसको और सिंप्लीफाई करो तो इसको लिख सकते हैं साठ प्लस दो दूनी चार और एक पांच बटे दो, तो ये आपके पास फाइनली बासठ एक बटे दो आ जाएगा। चलो इतनी बात क्लियर है, सबको समझ में आ रही है? सबको समझ में आ रही है। बासठ एक बटे दो सिंपल सी बात है, सबको क्लियर हो रही है। तीन बजे बच्चा अरिथमेटिक और एडवांस दोनों पढ़ाया जा रहा था, तो अभी आपके लिए अरिथमेटिक चल रही है, फिर एडवांस चलती है अरिथमेटिक, हम चैप्टर वाइज आपको सारी चीजें कराएंगे। तो क्या हम लोग अब PERCENTAGE की शुरुआत करें? इतनी बात तो मुझे पता है कि बच्चों को आइडिया लगा है, PERCENTAGE की शुरुआत करी जाए, टाइप वाइज सारी चीजें। आइए सबसे पहले टाइप पे आते हैं। टाइप वन कैसा क्वेश्चन आता है? इस टाइप का आप लोगों ने क्वेश्चन बहुत देखा होगा, भर भर के देखा होगा, और ये आपके पास ये 2019 में लिखा हुआ है कि 1999 में ही आया हुआ। अच्छा, बहुत पुराना पेपर क्वेश्चन है ये, 1999 में आपके पास ये क्वेश्चन आया हुआ है। एक्स वाई के मान से 27% कम है, तो वाई एक्स के मान से कितना प्रतिशत ज्यादा है, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया है। कैसे कर पाएंगे ये क्वेश्चन, सोचिए और जल्दी से बताइए सबका आंसर क्या क्या गया। ये पहला टाइप है जो आपके एसएससी सीजीएल, एसएससी सीएचएसएल और बाकी की परीक्षाओं में पूछा जाता है। सबसे पहला टाइप आपके पास ये है और सबसे ज्यादा ये पूछा जाता है। सबसे पहला टाइप सबसे ज्यादा, ध्यान से समझिएगा कि हम ऐसे क्वेश्चंस कैसे करेंगे। क्वेश्चन कहता है कि एक्स वाई के मान से 25% कम है, एक्स कम है 25 प्रतिशत, तो क्या मैं इसको 75 मान लूं, क्योंकि 25 प्रतिशत कम है। तो y x से कितना ज्यादा है, तो कितना ज्यादा है 25। अरे किससे पूछा है, x से, तो x वाला नीचे रहेगा, इंटू हंड्रेड कर दो, पच्चीस तिया पचहत्तर, सौ बट्टे तीन का मतलब तैतीस एक बट्टे तीन। क्या जनता का आंसर आया 20 प्रतिशत? किसका 20 आ रहा है? अरे किसका 20 आ रहा है? तैतीस एक बटे तीन। क्या सबको समझ में आया? कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं। अब एक बार फिर से समझिएगा, मुझसे क्या पूछा है कि x के मान से कितना ज्यादा है, इसी वजह से मैं x वाली वैल्यू नीचे रखूंगा। जिससे पूछा जाएगा उसको हम नीचे रखेंगे, जिससे पूछा जाएगा उसको हम नीचे रखेंगे। तो टाइप वाइज में जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपके पास ये पूछा जाता है। अब इसी टाइप वन में दूसरा क्वेश्चन आप सबके सामने दिख चुका है, थोड़ा सा उसमें और आगे चीजें कर रहा है, और ये दूसरा क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। पढ़िए और जल्दी से बताइए कैसे कर पाएंगे। उसी टाइप में दूसरा क्वेश्चन आपके सामने आ रखा है, जल्दी से कर बताइए और कैसे कर पाओगे भाई। उसी टाइप में दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, सेम टू सेम आपके पास दूसरा क्वेश्चन टाइप वन का। ये क्वेश्चन भी परीक्षाओं में बहुत आता है। सी की इनकम बी की इनकम से 20 प्रतिशत ज्यादा है, बी की इनकम ए की इनकम से 25 प्रतिशत ज्यादा है, तो सी की इनकम ए से कितना ज्यादा होगी? क्या लगता है भाई बालकों को इसका आंसर क्या होना चाहिए, क्या लगा सकते हैं? शानदार क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन है, जिंदाबाद क्वेश्चन है। <clears throat> टेक्निकल रवि भाई को अपना जरा स्कूल में भेज दीजिए इनको। अगर कोई भी लगातार एक ही कमेंट करके स्पैम करोगे बच्चा तो ब्लॉक कर दी जाओगे, इस चीज को ध्यान रखना है ना। जैसे टेक्निकल रवि लगातार पूछ रहे ग्रुप डी एग्जाम डेट, तो भैया ब्लॉक हो जाओगे। तो इसी वजह से सिर्फ पढ़ाई करिए, पढ़ाई से संबंधित जो भी क्वेरीज हो वो पूछिए, बाकी सब मत पूछिए। अब जैसे मैं ये पेपर मेरे पास ये क्वेश्चन में पेपर दिखेगा, अगर हम ये क्वेश्चन हमारे पास आता तो हम कैसे कर पाएंगे इस क्वेश्चन को, ध्यान से समझिएगा। अगर मेरे पास जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो इनको करने के तरीके को जरा समझिएगा बच्चा। सी बी से इतना ज्यादा या इतना कम है और बी ए से इतना ज्यादा या इतना कम है। जब भी दो या दो से ज्यादा लोगों के बीच में कंपैरिजन करी जाएगा तो हमेशा आखिरी वालों से चीजों को सॉल्व करिएगा। अगर आखिरी वालों से चीजों को सॉल्व करोगे तो क्वेश्चन को आसानी से लगा पाओगे। जैसे एबीसी मेरे पास तीन व्यक्ति हैं, मैं आखिरी वाले लाइन से जाऊंगा कि बी की आय ए से 25 प्रतिशत ज्यादा है, बी ए से 25 प्रतिशत ज्यादा है और सी बी से 20 प्रतिशत ज्यादा है। सी जो है इस बी वाले से 20 प्रतिशत ज्यादा है, यानी इसका 120 है। 20 ज्यादा होने का मतलब क्या होता है, सीधे सीधे उसका 120 है, ठीक है। तो भाई 20 छक्का 120, 20 पंचे 100, 5 से काटोगे 25 25 25 25 125, 25 छक्का 150, तो ये आ जाएगा 150, ये आ जाएगा 125 और ये आ जाएगा 100। अब डायरेक्टली बताओ सी कितना ज्यादा है ए से, ये 100 है वो 50 है, तो सीधे सीधे क्या 50 प्रतिशत ही आंसर बताओगे कि सी कितना ज्यादा है।
क्या पचास आंसर आ रहा है? राहुल सिंह यादव, बोलो भाई साहब। विकास कुमार, प्रांजल, फायर टास्क, सभी का पचास आ रहा। क्या हम ये टाइप समझ पाए कि हमारे पास इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करेंगे? तो ध्यान से क्या चीज समझना है कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आएँगे तो हम लास्ट वाले से शुरुआत करेंगे, आखिरी वाले से कंपैरिजन शुरुआत करेंगे, तभी हम ऐसे क्वेश्चन कर पाएँगे। अगर हम आखिरी आखिरी से कंपैरिजन शुरुआत नहीं करेंगे तो हमारे लिए क्वेश्चन गलत हो जाएगा। चलिए एक और क्वेश्चन आपको मैं कराता हूं, सारे टाइप्स हम करेंगे, बढ़िया तरीके से करेंगे और हमारे पास हर चीज क्लियर होना चाहिए। 2013 का ये पेपर है, आपके पास एलडीसी का ये क्वेश्चन है, यानी कि सीएचएसएल का ये क्वेश्चन है। ध्यान से क्वेश्चंस को करिएगा, हम टाइप और इस वजह से करा रहे हैं ताकि आपके लिए बेनिफिशियल हो जाए। वार्षिक परीक्षा में महुआ को गणित में सुप्रियो से 10 प्रतिशत कम नंबर मिला। महुआ को अगर इक्यासी नंबर मिला है तो एक्चुअली में सुप्रियो को कितना नंबर मिला होगा? ये नॉर्मल सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि इसका पास क्वेश्चंस कैसे होगा। राहुल जो कह रहे हैं सेम सेम एग्जाम टाइप आपके रेलवे में है, रेलवे में आएँगे आएँगे, ऐसा थोड़ी कि रेलवे को हमारा अद्भुत है, आएगा तो यही सारी चीजें। हाँ बिल्कुल ऐसा। नब्बे, बहुत सारे बच्चों का नब्बे आंसर आ रहा। अब जरा देख लो यार कैसे कर पाओगे। मेरे पास एक चीज इस क्वेश्चन में फिक्स है, क्या फिक्स है कि महुआ को जो नंबर मिल रहा है वो इक्यासी नंबर मिल रहा है और साथ ही साथ मेरे पास जो दूसरा है वो सुप्रियो है, और महुआ को गणित में सुप्रियो से दस प्रतिशत कम नंबर मिला है। महुआ को दस प्रतिशत कम मिला है, इसका मतलब ये हो गया जो इसको इक्यासी मिला है वो सुप्रियो वाले नंबर से दस प्रतिशत कम है, यानी इसका नब्बे प्रतिशत ही इक्यासी हो रहा है। तो आपके पास जीरो से जीरो काटोगे, नौ नौ इक्यासी, दस नवा नब्बे, यानी ये सीधे सीधे नब्बे नंबर आ जाएगा। तो सुप्रियो ऑप्शन नंबर ए नब्बे आ रहा है, नब्बे आ रहा है। ध्यान से समझ पाए क्वेश्चंस को, क्लियर हो पाया कि क्या कह रहा है क्वेश्चन? फिर से एक बार देखिएगा ध्यान से। महुआ को इक्यासी मिला है, लेकिन जो इक्यासी नंबर महुआ को मिला है ना वो दस प्रतिशत कम है, यानी कि ये नब्बे प्रतिशत की वैल्यू है सिर्फ, ये पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट नहीं है, ये दस प्रतिशत कम है, यानी ये सिर्फ नब्बे प्रतिशत की वैल्यू है। और मुझे चाहिए था सौ प्रतिशत की वैल्यू, यानी कि सुप्रियो को कितना मिला है, तो इक्यासी बटे नब्बे इंटू सौ कटा भाई साहब नौ नौ इक्यासी, दस नौ नब्बे। क्या क्वेश्चन समझ पाए? प्रमोद, अमित कुमार, राहुल, बॉडमास, अरविंद, सबको क्लियर हो पाया? क्या सभी आसानी से समझ पा रहे हैं कि हम इस क्वेश्चन को कैसे कर पा रहे हैं? चलिए अगला क्वेश्चन आते हैं पहले ही टाइप का। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए सीजीएल का क्वेश्चन है, आराम से करिएगा, बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन है, वेरी गुड। अगर एक्स वाई का 80 प्रतिशत है तो एक्स का कितना प्रतिशत जो है वो वाई है? एक्स जो है वो वाई का अगर 80 प्रतिशत है तो एक्स का कितना प्रतिशत जो है वो वाई है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है भाई साहब, क्या हो सकता है आपके हिसाब से सही आंसर इस क्वेश्चन का, सभी लोग बताइएगा। और नब्बे आएगा? नहीं, कुछ और सोचिए। एक्स वाई का अस्सी प्रतिशत है तो वाई एक्स जो है का कितना प्रतिशत वाई? आप सोचो कितने फंसाने वाले क्वेश्चन हमें ऐसे देखने को मिल जाते हैं और हमारी गलतियाँ जानबूझ के हो जाती हैं। तो एक्स का कितना प्रतिशत वाई है? गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। और बताइए, लगभग लगभग बच्चों के गलत आंसर आ रहे हैं, थोड़े से दिमाग लगाइए। ठीक है, आइए जरा देखते हैं कैसे कर पाएँगे। एक्स और वाई दो व्यक्ति हैं। एक्स जो है वो वाई का अस्सी परसेंट है, तो वाई का अस्सी प्रतिशत एक्स है, तो वाई पूरा सौ होगा तो एक्स उसका अस्सी हो गया। ये बात तो क्लियर भाई। तो एक्स का कितना प्रतिशत वाई है, एक्स का कितना प्रतिशत वाई है, किसका? एक्स का, किससे? एक्स से, किसका? एक्स का। तो जिससे पूछा जाए, जिसका पूछा जाए उसको नीचे रखोगे इंटू हंड्रेड। बीस चौका अस्सी, बीस पंचे सौ, चार से काटा पच्चीस और पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस, यानी ऑप्शन नंबर डी। सिर्फ और सिर्फ बलराम का आंसर सही आ रहा था, बाकी सभी के आंसर गलत आए। किससे? एक्स से। तो एक्स का कितना प्रतिशत वाई है, किसका? एक्स का। तो एक्स वाले को भाई साहब नीचे रखोगे। क्या सबको समझ में आया कि कहाँ गलती हुई है? किसी भी बच्चे का नहीं सही था, एकदम क्लियर हो पा रहा है, पक्का है? तो भैया सिर्फ और सिर्फ हम 199 लाइक्स पे क्यों रुके हैं? 700 बच्चे यहाँ पे लाइव देख रहा है और आप सभी ने लाइक नहीं किया, आखिर कब करेंगे हम? जब सेशन खत्म हो जाएगा तब। अंकित रॉय का भी सही था, बहुत बढ़िया। तो जबरदस्त लाइक करिए और अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला टाइप, अभी हम सिर्फ पहला टाइप पढ़ रहे हैं, सारे टाइप्स क्लियर करेंगे ताकि हमारे पास चीजें आराम से समझ में आ जाए। यदि 25 बटे दो का पहले टाइप में आसान आसान आपको दिख रहा है, सिर्फ हमारे पास डिजिट्स का खेल दिख रहा है, ताकि हम और भी धीरे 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 लेवल आगे लेके जाएँगे, सारे टाइप्स आपको कराते जाएँगे, सब समझ में आएगा। यदि 25 बटे दो का एक्स प्रतिशत 150 है तो एक्स की वैल्यू क्या हो? देखो कितना आसान क्वेश्चन है ये, ये तो एकदम बच्चों वाला क्वेश्चन दिख रहा है, कुछ भी यार इस क्वेश्चन में ऐसा है नहीं तो जो हम ना कर पाए, हर बच्चा कर लेगा। और ये एसएससी सीजीएल का क्वेश्चन है। देखो आंसर भी आने लगे, जबरदस्त आसान है, मैं तुरंत कर देता हूं, आप भी कर लो। पच्चीस बटे दो का एक्स प्रतिशत जो है वही आपके पास डेढ़ सौ है, तो पच्चीस चौका सौ, चार दूनी आठ, तो पंद्रह गुणे आठ करो, पंद्रह आठ एक सौ बीस, यानी कि बारह सौ। किसका नहीं आया भाई साहब? आया ना? ये तो आसान क्वेश्चन था पहले टाइप का। सीजीएल या सीएचएसएल में ऐसे क्वेश्चन आएँगे तो तुरंत कर ले जाओगे, कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी नहीं है। ये बढ़िया क्वेश्चन प्रभु, सीजीएल का ये भी क्वेश्चन है, टाइप वन का ये क्वेश्चन है और बढ़िया क्वेश्चन है यार। बहुत गलती होगी अभी इस क्वेश्चन में, अभी सबको पता चलेगा कि जिस बच्चे कह रहे हैं कि नहीं सर ये तो आसान है, अभी सबकी जब गलतियाँ सामने आएगी तो मजा आएगा सबको।
बिल्कुल फायर। डेली क्लास तीन बजे एसएससी सीजीएल एसएससी सीएचएसएल की चलती है। आप सभी से गुजारिश है कि जरूर से जरूर आइए इन क्लासेस में, ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो, आपको टाइप और सारी चीजें समझ में और आपको वाकई में मजा आए। कुछ बच्चों का आंसर्स आने शुरू भी हो चुके हैं। अच्छा, जिसके आंसर्स आने शुरू हो गए फिर तो बहुत अच्छा लग रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो और भी अच्छा लगेगा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आएंगे। सत्तर प्रतिशत ऑप्शन में दिया, अच्छा ठीक है, और सी लग रहा, सत्तर ही लग रहा आपको। आइए जरा देखते हैं कि कैसे कर पाएंगे। जिनका नहीं आया एक बार कमेंट बॉक्स में जरा नो बोलो यार, कोई दिक्कत नहीं, कोई शर्म नहीं है यार। ऑनलाइन में सबसे अच्छी बात तो यही है ना, हम ऑफलाइन में बीस पचास हजार बच्चा थोड़ी पढ़ रहे हैं कि अगर मैंने बोल दिया यार सर मुझे नहीं आता तो लोग मुझे बोलेंगे यार कैसे नहीं तुम्हें आता, तो नहीं आता तो आराम से नो बोल दो, कोई देख थोड़ी रहा कि यार इसको नहीं आया उसको नहीं आया, सबको सीखने ही तो आए हो, है कि नहीं? अगर सब आता तो फिर पढ़ने का क्या फायदा होता। अब इसका आंसर ए आएगा। जिनका नहीं आ रहा ध्यान से समझो कि कहां गलती हो रही है। पी और क्यू आपके पास दो व्यक्ति हैं, पी क्यू से पांच गुना बड़ा है, ये नहीं कहा कि पी जो है वो क्यू का पांच गुना है, ये बात नहीं बोला, उससे पांच गुना बड़ा है। यानी अगर पी एक, आपको मानोगे जो है क्यू एक साल का होगा, उससे पांच गुना बड़ा होगा, तो उसका पांच गुना तो पांच हो गया, और उससे पांच गुना बड़ा है यानी पांच और एक छह होगा, यानी अगर पी छह साल का है तो क्यू एक का होगा। क्या इस बात को समझ पाए कि नहीं समझ पाए? कुश कुमार समझ पाए, यही बेसिक बात थी। अब खत्म क्वेश्चन। तो बताओ क्यू पी से कितना कम है? क्यू जो है वो पी से कितना कम है? पांच। किससे? पी से, इंटू हंड्रेड। दो तिहाई छह, दो से काटोगे बीस पंचे सौ, सौ बटे दो से काटेंगे तो पचास, पचास यानी ढाई सौ बटे तीन, और ढाई सौ बटे तीन प्रतिशत का मतलब होता है तिरासी एक बटे तीन। क्लियर है? समझ पाए कि कहां गलती हुई है, क्या हुआ है? एक बार क्लियर कर लो भाई, जरा ध्यान से समझ लो। पी क्यू से पांच गुना बड़ा है। अब अगर क्वेश्चन में सिर्फ यह बात बोलता ना कि पी क्यू का पांच गुना है, तब कोई दिक्कत नहीं होता, तब डायरेक्टली पी इसका पांच गुना कर देते। लेकिन पांच गुना बड़ा है, यानी अगर ये एक है तो वो पांच गुना बड़ा, तो पांच एक पांच तो ऐसे हो गया, उतना बड़ा है, पांच और एक छह हो जाएगा। समझ पाए? क्लियर हो पाया पहले टाइप का? अगला क्वेश्चन मुझे लगता है कि जनता को अच्छे से समझ में आया भाई साहब। आ जाओ पहले टाइप का और अगला क्वेश्चन, ये सब पहले टाइप में है। ये एमटीएस का क्वेश्चन है, क्योंकि हम सीजीएल, सीएचएसएल और एमटीएस तीनों को टारगेट कर रहे हैं, तीनों के प्री में पूरी तरीके से गणित में नंबर आने चाहिए, जबरदस्त नंबर आने चाहिए, तो तीनों को टारगेट करते हुए अगला क्वेश्चन आ चुका आपके सामने। 20% वेतन वृद्धि प्राप्त होने के बाद भाई साहब का वेतन हो गया चौबीस हजार रुपया। अब ये बताओ अगर उनको वृद्धि ना होती तो बताओ उनका पहला वेतन कितना होता?
अच्छा अगर किसी में 20 प्रतिशत वेतन बढ़ गया है, आप खुद जरा सोचो, अगर किसी में 20 परसेंट वेतन बढ़ गया तो वो 100 की जगह पर अब 120 पाएगा। लेकिन क्वेश्चनों में क्या कहता नहीं भाई साहब 120 नहीं, ये चौबीस हजार है। 120 प्रतिशत की वैल्यू चौबीस हजार, तो एक प्रतिशत की वैल्यू 2000 आएगी। मुझे चाहिए पहले वाला, पहले वाला बोले तो 100 प्रतिशत, मल्टीप्लाई कर दो बीस हजार। अरे बोलो हाँ या ना, 2000 नहीं आएगी, ये 20 आएगी खाली। आ गई है, क्लियर है, समझ पाए? और कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं ना? सबका आ रहा पहला टाइप ही अभी चल रहा, परेशान ना होना कि सर जी अरे टाइप खत्म नहीं हो रहा, सब खत्म होगा, पहले टाइप के सारे क्वेश्चंस करा देंगे तभी तो असली मजा आएगा। जहां पे सिर्फ शब्दों के खेल होते हैं वही सारे टाइप्स पहले टाइप में आपको देखने को मिल रहा। अगला क्वेश्चन, अगर x का 125 प्रतिशत, उधर थोड़ा सा कट रहा है क्या, जरा देख लीजिएगा एक बार क्या नहीं आ रहा है। X का 125 प्रतिशत, अगर एक आपके पास 100 है तो x की वैल्यू क्या होगी? बड़े और छोटे में आपको समझना ही नहीं है फायर, बड़े और छोटे में समझना ही नहीं, जिसका या जिससे पूछे उसको नीचे रखना, बड़े और छोटे में नहीं समझना। X का 125 प्रतिशत बराबर कितना है? 100 है। तो 25 25 125, 25 चौका 100, पांच से काटोगे 20 पंचे सौ और 20 चौका 80। क्या सभी का 80 आ रहा है? तो एक बार जोरदार तरीके से कमेंट आना चाहिए। कुछ बच्चे तो सिर्फ शांति से देखते रहते हैं, सोचते हैं कमेंट ना करे क्या फायदा है, कमेंट कर देंगे तो उनके मोबाइल का स्क्रीन उतने दूर का खर, वो खर्चा हो जाएगा। जब कमेंट करोगे तो तभी तो आपका नाम दिखता है, और जब आपका नाम दिखेगा तभी तो लगेगा कि हाँ ये बच्चा यार पढ़ रहा था। आइए अगला क्वेश्चन सीजीएल का आ चुका है, पहला ही टाइप कवर कर रहे हैं, पहले टाइप का अगला क्वेश्चन देखिए कैसे कर पाएंगे। अभी मैंने आपको ऐसा ही एक क्वेश्चन कराया था, है ना? अगर नहीं कराया तो अब नहीं आपने देखा था तो आप देखो जरा यहां ध्यान से। ए सी से 50 परसेंट बड़ा है और बी जो है वो सी से 25 परसेंट बड़ा है। ए बी से कितना बड़ा होगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। आराम से कॉपी और पेन लेके सॉल्व करिएगा, फिर बताइएगा, कोई कोई जरूरत नहीं है कि आपको एकदम तुर्रा खाई बन जाओ कि हम बिना कॉपी पेन के भी सॉल्व करेंगे, है ना? बिल्कुल ग्रुप डी के स्टूडेंट क्लास कर सकते हैं। हमने कहीं ऐसा थोड़ी लिखा कि ग्रुप डी वाले ना आवे, ऐसा हमने लिखा है नहीं ना। फिर चलो बताओ क्या लगता है आपको? और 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 75, इतना कठिन क्वेश्चन है। ए बी सी, यदि ए सी से 50 प्रतिशत ज्यादा है, ए जो है सी से 50 प्रतिशत ज्यादा है और बी सी से 25 प्रतिशत बड़ा है। देखो इस तरह के क्वेश्चन में अभी हमने क्या देखा कि हम पीछे से क्वेश्चंस को पकड़ते हैं, तो पीछे से पकड़ लो। बी सी से 25 परसेंट बड़ा, बी जो है वो सी से 25 प्रतिशत बड़ा है, और ए सी से 50 परसेंट बड़ा है तो सी सौ है, ए 50 परसेंट बड़ा है। खत्म हो गया क्वेश्चन। अब देखो जरा सा, ए बी से कितना बड़ा होगा? ए जो है बी से कितना बड़ा है, तो हम देखेंगे 125 150, तो ये 25 बड़ा है। अरे किससे? बी से, तो जिससे पूछा जाएगा उसको नीचे रखोगे। 25 25 125, 5 से काटा 20, क्या सभी का आंसर 20 आया? अरे हाँ या ना, पक्का है, आ गया, कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं ना। चलिए भैया पहले टाइप के अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब अगला क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, क्या कहता है। हाँ हाँ ठीक है, 20 आ गया, सबके नाम हमने पढ़ लिए हैं, 20 आ गया है, बढ़िया है। मनीष कुमार जी बहुत बढ़िया, राजेश कुमार वन एम, राजेश बी के, ठीक है, पूर्णिमा 20 आ गया। अगला क्वेश्चन, यदि किसी विद्यालय में कुल विद्यार्थियों के 60% लड़के हैं और लड़कियों की संख्या 972 है, तो एक्चुअली में लड़के हैं कितने? जरा सोचिए और क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का कि आपके पास लड़के हैं कितने। कुल विद्यार्थियों का 60% लड़के हैं, यानी कि सिंपल सी बात तो क्लियर हो गई कि 40% तो लड़के होंगे, है कि नहीं है? अच्छा 40% लड़कियाँ होंगी, तो 40% अगर लड़कियाँ होंगी जिसकी वैल्यू वो 972 कह रहा है, और मुझे किसकी बतानी है? मुझे बतानी है कि लड़के कितने, यानी कि मुझे 60% की वैल्यू बतानी है। 60% की वैल्यू तो नौ सौ बहत्तर बटे फोर्टी इंटू सिक्सटी, बीस दूनी चालीस, बीस तिहाई साठ, दुई से काटियो भैया तो दुई चौका आठ, एक नौ, दुई अठे सोलह, एक सत्रह, दुई छक बारह, छह त्रिक अट्ठारह, लास्ट में किसके आठ है भाई साहब, दोनों के है तो सॉल्व करना पड़ेगा। या तीन चौका बारह, बारह से ज्यादा आएगा यानी चौदह सौ अट्ठावन आ रहा है। कैसे हमने जा रहा बारह से ज्यादा आएगा, क्योंकि चार सौ गुणे तीन बराबर बारह, ये चार सौ से कहीं ज्यादा है, यानी कि बारह सौ से तो बहुत ज्यादा आएगा, तो चौदह सौ अट्ठावन। क्या सबका आंसर समझ में आवन? अरे वाह एकदम बढ़िया, राहुल पंकज सबके आंसर आ रहे हैं। तो हम अगले क्वेश्चन पे चले, चलिए पहले टाइप के अगले क्वेश्चन पे आते हैं, देखते हैं हमारे पास क्या कहता है। अब ये वाला क्वेश्चन पहले ही टाइप में हम कवर कर रहे हैं, जहाँ पे ऐसे क्वेश्चन दिखते हैं कि भैया हमें कहा गया कि गुरुदेव पांच बटे तीन से गुणा करो, और हमने गलती में तीन बटे पांच से गुणा कर दिया। अब कुछ ना कुछ तो एरर आ ही जाएगा ना, तो कितने का एरर आ रहा है ये क्वेश्चन में आप सभी से पूछा जा रहा है। और इस तरह के एक क्वेश्चन सीजीएल के प्री वाली परीक्षा में और सीएचएसएल के प्री वाली परीक्षा में 100% कॉपी किताब में किनारे लिख के रखिए कि इस टाइप का एक क्वेश्चन तो आना ही आना है, चाहे हम दुनिया की कोई सी भी ताकत लगा ले। ठीक है, हाँ, अगर आपके चार दिन दस दिन पंद्रह दिन में एसटी होंगे तो आपको मिनिमम हर दूसरे तीसरे दिन ये क्वेश्चन दिख जाएगा।
चलिए अब जरा समझ लेते हैं। मुझे कहा गया था पांच बटे तीन से गुणा करने को, और सबसे पहले ये बताओ कितना ऐसा बच्चा जो नहीं कर पाता ऐसे क्वेश्चन, कमेंट बॉक्स में नो बोल दीजिएगा कि सर मुझसे ऐसा क्वेश्चन तो नहीं हो पाता था। और हमने तीन बटे पांच से मल्टीप्लाई कर दिया। देखो कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चंस को। पांच बटे तीन से कहा गया, तीन बटे पांच से कर दिया, ऐसे क्वेश्चन को कैसे करेंगे? मैंने दोनों संख्या लिख ली, तीन और पांच का एलसीएम बोलो, नीचे जो संख्या लिखी है इसका जो डिनोमिनेटर इसका एलसीएम बोलो, तीन और पांच का एलसीएम पंद्रह, पंद्रह से मल्टीप्लाई कर लो तो तीन पच्चे पंद्रह, यानी कि अगर मुझे पच्चीस लाना था तो पांच तिया पंद्रह, मैं भाई साहब नौ ले आया, तो मुझे पच्चीस लाना था मैं नौ ले आया, कितने की कमी हो गई? सोलह की। कितने से? पच्चीस से, क्योंकि पच्चीस लाना था, इंटू हंड्रेड, तो पच्चीस चौका सौ और सोलह चौका चौसठ, बोलो जय सियाराम, ऑप्शन नंबर डी। क्या अब ऐसा क्वेश्चंस कर पाओगे? तो सिर्फ दो सौ निन्यानवे लाइक्स पे क्यों ही हम अटके हैं, है ना? ये निन्यानवे वाला आंकड़ा थोड़ा मजेदार होता कि कौन ऐसा बच्चा जो तीन सौवां लाइक ठोकेगा। तो कुछ नहीं करना होता, नीचे का डिनोमिनेटर हटाइए, क्वेश्चंस को सिंप्लीफिकेशन बढ़िया आसान तरीके से एलसीएम एलसीएम लेके उड़ा दियो भाई साहब। अगले पे आओ, पहले टाइप का अगला क्वेश्चन एसएससी सीएचएसएल का क्वेश्चन है, बताइए कैसे करेंगे। 2008 में 31% कर्मचारियों ने कर का भुगतान कर लिया, मतलब टैक्स दिया था, लेकिन टैक्स नहीं देने वाले लोग हैं 20,700। तो टोटल कर्मचारी कितने हैं? ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया है कि एक्चुअली में टोटल कर्मचारी हैं कितने, ये भी आपका एसएससी में ही पूछा गया है। क्या हो सकता है इसका सही आंसर? इसमें मैं सीपीओ के भी क्वेश्चंस ऐड कर दूंगा क्योंकि सीपीओ के क्वेश्चन ज्यादातर सीएचएसएल और सीजीएल में आते हैं। इकतीस परसेंट कर्मचारियों ने कर का भुगतान किया। अब आप सोचो अगर 31 परसेंट लोगों ने कर दिया होगा, 100 में से 31 लोग दे दिए होंगे टैक्स, कितने लोग नहीं दिए होंगे? उनहत्तर लोग नहीं दिए होंगे। और इसी उनहत्तर की वैल्यू तो दे रखा इतना, मुझे किसकी वैल्यू चाहिए? पूरे कर्मचारी, यानी मुझे 100 परसेंट की वैल्यू चाहिए। तो बीस सात सौ बटे उनहत्तर इंटू हंड्रेड खत्म। नौ तीन सत्ताईस, छह तीन अट्ठारह, यानी पूरा पूरा तीन बार कटेगा, तो तीन सौ दो जीरो इधर दो जीरो उधर, यानी दो और दो चार जीरो। सी आ रहा है, अरे आया प्रभु, वेरी गुड है अनुज, पद्मा, सानिका, सूरज, सभी का आंसर आ रहा है। सी आ रहा है, सी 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 लगाए हुए, सी सी ज्यादा नहीं लगाते भाई साहब, है ना। चलिए गौतम कुमार आ रखा है। चलिए अगले पे आते, पहला ही टाइप कवर कर रहे हैं, उसके अगले क्वेश्चन पे आ चुके हैं। देखिए कि क्या कहता है। जूस की सप्लाई 35 दिन तक चली है। एसएससी सीजीएल टीयर टू की ये क्वेश्चन है, यानी कि आपका मेंस लेवल का क्वेश्चन ये आया था 2015 का है ये। जूस की सप्लाई 35 दिन तक चलती है, लेकिन उसका उपयोग 40 परसेंट बढ़ जाता है, तो जूस की उतनी मात्रा अब कितने दिन तक चलेगी?
हो तो क्या रहा था कि 35 दिन तक अगर मानो मैं जूस की दुकान है तो 35 दिन तक जूस की दुकान चल जाती थी। अब लेकिन उपयोग लोग 40 परसेंट ज़्यादा करने लगे यार। तो बताओ कि कितने दिन तक अब चल सकती है आपके पास क्वेश्चन में सही आंसर क्या लगता है जनता को कि भाई साहब यही वाला सही आंसर लगना चाहिए, क्या लगता है? और आसान क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन हम इजी तरीके से कर सकते हैं, क्या लगता है आपको, क्या हो सकता है? 25 दिन। और देखो, एक क्या ये तरीका अपना सकते हैं कि अगर 100 परसेंट ही हमारे पास स्टॉक था तो हम 35 दिन चला रहे थे। अगर 100 परसेंट ही हमारे पास स्टॉक था तो हम 35 दिन ही चलाए, क्या हम ऐसा कोई मेथड लगा सकते हैं? बोलिए। और अगर मेरे पास 140 परसेंट स्टॉक हो जाता है तो हम कितना दिन चला पा रहे होंगे? क्या हम ऐसा कोई मेथड लगा सकते हैं? और भी ऐसा कोई हम मेथड लगा सकते हैं कि मान लीजिए हमारे पास अगर 100 परसेंट स्टॉक था तो हम 35 दिन चला रहे हैं, और अगर मान लीजिए मेरे पास 100 की जगह 140 परसेंट स्टॉक हो गया तो हम कितने दिन चला पाएँगे? या कोई दूसरा मेथड कि मान लो मेरे पास एक्स दिनों तक का कोई भी चलता था, 35 दिन तक चल जाता था, अगर मेरे पास एक होता था या 100 होता था, अब कितने दिनों तक चलेगा वो मुझे निकालना है। 35 दिनों तक चलता है, अगर मेरे पास 100 स्टॉक होता है तो अब कितने दिनों तक चलेगा मुझे, अगर अब कितने दिनों तक चलेगा मुझे ये निकालना, अगर 140 होगा तब, यानी कि आपका 40 परसेंट ज्यादा यूज करेंगे। नहीं लगा सकते ना, क्यों नहीं लगा सकते? क्योंकि गड़बड़ा जाएगा मामला। ऐसे लगाओगे तो ऐसे आंसर कैसे आएगा गुरुदेव, यहाँ से तो आंसर गड़बड़ हो जाएगा, यहाँ तो लगाओगे पैंतीस बट्टे सौ गुणे एक सौ चालीस जो कि गलत है, तो सही आंसर आएगा जो अभी समय लगेगा वो कितना लगेगा ध्यान से समझिएगा। अभी आपके पास पैंतीस पैंतीस दिन तक चीजें चलती थी, लेकिन अब चालीस प्रतिशत बढ़ गया इंटू हंड्रेड, तो पैंतीस दूना सत्तर और पैंतीस दूना सत्तर ऐसे काटो, आपके पास पैंतीस दूना सत्तर चार, और चार से काटोगे तो पच्चीस, पच्चीस दिन अब आपके और चलेंगे, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है भैया, ये ब्रेकिंग न्यूज हमारे पास संजय जी हैं। संजय ब्रेकिंग न्यूज बच्चा बंद कर दीजिए, अदरवाइज न्यूज आप नहीं बता पाएँगे इस, इस चैनल पे अभी तक का। ठीक है, बंद करिए संजय भैया। नेक्स्ट पे आइए और आखिरी क्वेश्चन पे पहले टाइप के, फिर हम टाइप दूसरे पे आ जाएँगे। बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, सीपीओ का क्वेश्चन था, इस वजह से इसको ध्यान से करिएगा, बढ़िया और शानदार क्वेश्चन है। हाँ, एक्स गुणे पैंतीस कर सकते हैं, अगर मेरे पास एक्स होता है तो पैंतीस कर सकते हैं, अगर पैंतीस दिन मान लीजिए कि एक बार चलता है। हाँ देखो भाई ये भी मेथड कर सकते हैं, बिल्कुल बढ़िया बात है।
जैसे ये कहना है कि हम ये भी वाला मेथड कर सकते हैं क्या? बिल्कुल हम ऐसे भी कर सकते हैं, आपके पास डायरेक्टली वही आएगा कि अगर x मेरे पास कोई आइटम है, मान लीजिए कि हमारे पास कोई भी आइटम x होगा तो हम उसको 35 दिन तक कर लेते हैं। अगर मेरे पास वही पे मान लीजिए कि अगर कोई आइटम वही x मेरे पास आइटम है, लेकिन मेरे पास अगर 140% हो जाता तो हम कितने दिनों तक कर पाएंगे? अगर यहाँ पे वो 100 दिनों तक का चलता है तो 100% है मेरे पास, तो ऐसे भी कर लो, तो यहां से भी आपके पास वही आंसर आएगा। बताइए, एक बगीचे में 60% पेड़ नारियल के हैं, उस नारियल के पेड़ की संख्या के 25% आम के हैं, आम के पेड़ की संख्या के 20% सेब के हैं और सेब के पेड़ की फाइनल संख्या 15,000 है, तो बगीचे में कुल मिला के कितने पेड़ हैं? ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। और क्या लगता है कि आपको उस बगीचे में कितने पेड़ दिखेंगे या कितने पेड़ हो सकते हैं, कितना लगता है आपको? और 45,000, ठीक है। और सक्सेस पॉइंट क्या कह रहे थे? अच्छा अच्छा अच्छा, बताइए। अब ये बड़ा खतरनाक सा लगे, इतना बड़ा क्वेश्चन कैसे होगा सॉल्व, बड़ा मन में वो आ रहा है कि कैसे सॉल्व कर पाएंगे इतना बड़ा क्वेश्चन। कितने बच्चों का पहले ही हालत खराब हो गया कि नहीं प्रभु हमसे तो नहीं होने वाला। ऐसे कितने बच्चे नहीं आ रहा तुम नो बोलो यार कमेंट बॉक्स में, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं आ रहा तो। अब जरा समझो, क्या यहां पर शेष पेड़ों की बात करी गई है? बोलिए कि शेष का उतना, शेष का इतना, शेष का इतना, नहीं ना बात करी गई। क्या यहां पर डायरेक्ट बोला गया कि 60% पेड़ है नारियल का, 60 के 20% आम के हैं और आम के 20% सेब के, यानी सिर्फ उसी से उसी रिलेट कर रहा, सिर्फ उसी से उसी को वो रिलेट कर रहा, सिर्फ उसी से उसी को रिलेट कर रहा। कुल पेड़ अगर मान लो आपके पास एक्स है, एक्स का 60% नारियल है, इस जितना नारियल है इसका 25% आम है, जितना आम है इसका 20% सेब है और फाइनल सेब है 15,000। मुझे इस एक्स की वैल्यू आती है, समझ पाए बालक? सब समझ पाए, क्लियर है। 25 चौका 100, 20 पंचे 100, ठीक है। या इधर मल्टीप्लाई नहीं करोगे तो उधर कर लो भाई साहब। अगर मान लो आप इधर मल्टीप्लाई नहीं करना चाहते, इसको इधर से काटना चाहते हो तो भी काट लो। 25 छक्का 150, 20 तिहाई आपके पास आ जाएगा 600, यानी कि 30 हो जाएगा, और 30 दूना 60, दो से काटोगे तो 50, तो 50 गुणे 50 सौ सौ से यानी कि 50,000 आएगा। लेकिन गलती क्या हो रही है, 5 लाख आएगा, ये 15,000 नहीं होना चाहिए, 1500 होना चाहिए, तभी 50,000 आएगा, नहीं गलती हो जाएगा।
पचास हजार। क्लियर है ना, ये बात समझ पाए? बी is the right answer कैसे हो रहा है, ये कॉन्सेप्ट समझ पाए कि नहीं समझ पाए, ये ज्यादा जरूरी था समझना, अदरवाइज क्वेश्चन गलत हो जाता। क्या आप सभी को PERCENTAGE के पहले टाइप समझ में आ गए हैं जो कि हमारे एसएससी की परीक्षाओं में लगातार पूछे जाते हैं? अब हम PERCENTAGE के दूसरे वाले टाइप पे आ सकते हैं जो कि एसएससी में आ रहे हैं या एसएससी में पूछे जाते हैं। आइए टाइप टू मतलब कैसे क्वेश्चन। टाइप टू मतलब वो क्वेश्चन होता है कि जब किसी चीज की प्राइस बढ़ जाती है लेकिन मैं अपना खर्चा वही मेंटेन रखना चाहता हूं, मैं अपना खर्चा नहीं बढ़ाना घटाना चाहता हूं, तो मुझे अपना खर्चे को कुछ ना, अपने खपत को, अपने खाने की क्षमता को कुछ ना कुछ तो कम करना पड़ेगा ना सलोनी, है कि नहीं है? तो वही वाले क्वेश्चन है। जैसे पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया, अगर चीनी का प्राइस बीस परसेंट बढ़ गया तो मुझे खपत कम करना पड़ेगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि खर्चा मेरे पहले जितना, मैं नहीं चाहता कि मैं खर्चा को करूं, है ना। अब ये लगभग लगभग दुनिया के सारे बच्चे कर लेते हैं, जरा देख लेते हैं कैसे हो रहा पहले और अब। ये सब आपको लिखने की आवश्यकता नहीं, ये सब आपके माइंड में होना चाहिए और तुरंत मैं चुटकियों में कैसे करूंगा वो भी आपको समझना चाहिए। प्राइस बढ़ी है, यानी अगर पहले सौ रुपए थी तो अब एक सौ बीस हो गया। अब ये बताओ कि आप अपनी जो खपत कम करोगे वो कितना खपत कम करोगे? कहोगे सर जी बीस रुपए मैं खपत कम करूंगा। अरे कितने में से कम करेंगे साहब? जो प्राइस बढ़ा है उसी में से तो कम करोगे कि कहीं अब इसी में से कम कर दोगे जो पहले था? नहीं नहीं, जो प्राइस बढ़ा है मैं उसमें से कम करूंगा इंटू हंड्रेड। बीस छक्का एक सौ बीस, दो तिहाई छह, पचास बटे तीन, और पचास बटे तीन का मतलब ऑप्शन नंबर सी। क्या जनता सबके आए हैं? पक्का है, क्लियर है? मनोज कुमार पटेल, विजय, सबके आंसर आ रखे। अब हम डायरेक्ट भी कैसे कर सकते हैं? बीस परसेंट की वृद्धि हुई तो कमी भी कितना करोगे? बीस ही कमी करोगे। वृद्धि हुई उसके बाद प्राइस कितनी हो गई होगी? एक सौ बीस हो गई होगी इंटू हंड्रेड। देखो भैया क्या वही आई है? अरे हाँ या ना? अगर आया है तो इसी के अगले वाले टाइप पे आ जाओ। वेतन में कितना कमी करा जाए कि वेतन में की गई बीस परसेंट की वृद्धि बराबर रहे, मतलब बीस परसेंट की वृद्धि हुई है, हमें कितनी कमी करनी चाहिए उसके वेतन में ताकि मामला सब बराबर रहे। सेम टू सेम क्या वही क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है? हाँ, सेम टू सेम सूरजीत, क्या वही क्वेश्चन है? पक्का है। कितना बढ़ा है? बीस, तो कमी कितने में से करोगे? जो बढ़ गया होगा एक सौ बीस हो गया होगा इंटू हंड्रेड। अरे भाई साहब ये तो वही है सोलह दो बटे तीन। अरे है कि नहीं है? तो तीन सौ निन्यानवे लाइक्स पे क्यों रोके हो? फिर निन्यानवे आ गया। कौन सा ऐसा बच्चा जो भाई साहब चार सौ लाइक ठोकने वाला है? पक्का है? आ जाओ जरा अगले क्वेश्चन पे, पहले ही टाइप के अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब होता क्या, जब हम ये सारी चीजें पढ़ लेते हैं तो एग्जामिनर बड़ा होशियार है, वो कहता है अरिथमेटिक में सिर्फ शब्दों का खेल बड़ा, और जब अरिथमेटिक बच्चों को समझा दो और शब्दों का खेल उनको ना समझ में आए तो मामला गड़बड़ा जाता है। तो आपको देखो ये इतिहास पूरा दे देगा और फिर इसको लेके सॉल्व करना पड़ेगा। करो जरा जल्दी से दूसरे टाइप का, ये कैसे कर पाएंगे।
यदि किसी वस्तु पर सरकारी शुल्क की दर वर्तमान से 40 परसेंट कम कर दी जाएगी तो खपत कितनी वृद्धि करनी होगी ताकि होने वाली आय अपरिवर्तित रहेगी? कुछ है? नहीं ना। और सीधे बोल देते प्रभु कि 40 परसेंट की कमी करी गई है तो खपत बराबर रखना, कितने की वृद्धि करे तो भी हम वही बताते। लेकिन इनको पूरा का पूरा इतिहास लिख देना और फिर आंसर बताना है बच्चों के साथ कि क्या हो सकता है। ठीक है? और और 40 की कमी करी गई है। आपको 40 की कमी करी गई है। हाँ देखो भाई साहब 100 था 40 की कमी कर दी गई तो 60 हो जाएगा। आपको कितना वृद्धि करना पड़ेगा? 40 का। कितने में से? जो कम हुआ है, उतने में से। इंटू हंड्रेड बीस दूनी चालीस, बीस तीन साठ, दो सौ बटे तीन का मतलब होता है छाछठ, दो बटे तीन। अरे क्लियर है प्रभु की नहीं क्लियर है? हम और कैसे कर पाते इस क्वेश्चंस को? हम ऐसे कर पाते चालीस की कमी हुई है तो कितना आपको और कम करना पड़ेगा? चालीस। कितने में से? साठ में से। जो कम हुआ उतने में। चलो, अगला क्वेश्चन आ जाओ। अब एग्जामिनर और होशियार, सीपीओ वाले तो खास करके बड़ा होशियार होते हैं और आपको अपना हर हर चीज का आपको सारी चीजें दे लेते हैं, है ना। आज पूरा खत्म हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं सारे टाइप्स पढ़ाऊँगा, कुछ भी छोड़ूँगा नहीं, है ना, ताकि आपका कुछ भी प्री में बच ना जाए। तो इस वजह से आज खत्म हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा वो मैं नहीं कह सकता, लेकिन खत्म तो करूँगा ही PERCENTAGE, अगर शुरुआत करा हूँ तो खत्म होगा ही होगा। संख्या को एक्स परसेंट बढ़ाया जाता है, मूल संख्या लाने के लिए कितना घटाना पड़ेगा? तो एक्स ही तो घटाओगे। कितने में से? जितना बढ़ाया गया था। तो बढ़ता कैसे है? जब मैं 100 में जोड़ता हूँ तभी तो बढ़ता प्रभु, इंटू हंड्रेड करेंगे, लेकिन हंड्रेड का मतलब ही तो PERCENTAGE होता है। अरे हाँ या ना? अब बोलो भाई साहब कि आंसर ये आपके पास आया या नहीं आया, कितना आ रखा? अगर आंसर आया है तो कितना आया है और नहीं आया है तो कितना आया है, जल्दी से बताइए क्या लगता है आपको कि क्या हो सकता है। ऑप्शन नंबर डी अधिकतर जनता का कहना आ रहा है कि सर डी होगा ऑप्शन नंबर। और, और क्या लगता है? हाँ, एक गलती है ऑप्शन नंबर डी में, इंटू हंड्रेड होना है, ठीक है, ये एक गलती है, इंटू हंड्रेड करेंगे तभी तो PERCENTAGE में चेंज होगा, अदरवाइज तो फिर तो गड़बड़ा जाएगा, तभी तो इंटू हंड्रेड करेंगे तभी PERCENTAGE में चेंज होगा, ठीक। दूसरे टाइप में एक ये भी क्वेश्चन मैं ले लेता हूँ जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आता रहता है दूसरे वाले क्वेश्चन टाइप में। बताइए जरा सा इस क्वेश्चन को कैसे कर पाओगे, बताइए जरा जल्दी से, दूसरे वाले टाइप में हम इस वाले क्वेश्चन को कैसे कर पाएँगे। फायर टास्क क्या हाल चाल है? बिल्कुल कुश कुमार, बिल्कुल किसी ना किसी वीडियो में जरूर से जरूर बताएँगे।
सी और ठीक है, और पचास परसेंट। अच्छा ठीक है, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। इस बी वाले में देखिए ऑप्शन नंबर बी सही है, ये बढ़िया बात बोला एक बच्चे ने। अट्ठारह वाले क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर बी सही है। Mahendra very good, thank you so much भैया। अट्ठारह में ऑप्शन नंबर बी सही है, है ना? क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हंड्रेड का मल्टीप्लाई है ऊपर, तो बी सही है। वेरी गुड यार, thank you so much भैया। आइए नेक्स्ट पे। अरविंद अपने इनकम का पचहत्तर परसेंट खर्चा कर देता है और सारी बचा लेता है। अब इनकम बढ़ी ट्वेंटी परसेंट, खर्चा बढ़ा टेन परसेंट, अब बचत कितना होगा? देखो पहले इनकम देखो, अब उसके पास खर्चा देखो और अब सेविंग देखो। अब आप चीज बताओ, जितना आप कमाते हो उतने में से खर्चा को अगर माइनस कर लो तभी तो सेविंग आएगा। मान लो नरेंद्र इसमें है और नरेंद्र जो है अगर इसमें सौ रुपए कमाते हैं और बीस रुपए खर्चा कर देते तो नरेंद्र कितना बचाएँगे? सीधी सी बात है, आपके पास हमको पता कि भाई अस्सी रुपए बचावेंगे। तो खर्चे में से एक्सपेंडिचर, अगर मैं इनकम में से एक्सपेंडिचर माइनस कर दूँ तो सिंपल सी बात है सेविंग्स आ गई। मैं मान लेता हूँ पहले भाई साहब सौ रुपए कमाते थे, खर्चा कितना कर रहे थे? पचहत्तर प्रतिशत, तो भाई साहब सेविंग कितना करेंगे? पच्चीस। अब इनकम बीस प्रतिशत बढ़ गई, यानी जो पहले सौ कर पा रहे थे अब बीस परसेंट बढ़ा है, तो क्या एक सौ बीस हो जाएगा? अरे हाँ या ना, पक्का है? ओके है भाई विशाल कुमार, इसमें कोई परेशानी कोई दिक्कत? हाँ बिल्कुल क्लास चलता है विशाल, ठीक है। अच्छा अब क्या कहता है, अगर मैं खर्चे में दस परसेंट की वृद्धि कर दूँ, अगर मैं खर्चे में दस परसेंट की वृद्धि करूँगा तो पचहत्तर रुपए में दस परसेंट की वृद्धि होगा, यानी साढ़े सात रुपया बढ़ेगा। तो पचहत्तर और सात, सात पांच बारह, यानी कि बयासी, साढ़े बयासी रुपया अगर मैं यहाँ पे खर्चा कर रहा हूँ। अब मेरे पास इनकम यहाँ पे सेविंग कितनी बची रह जाएगी? एक सौ बीस में से साढ़े बयासी मैं खर्चा कर दूँगा। अगर मैं सिर्फ बयासी खर्चा करता तो आपके पास अट्ठारह और बीस अड़तीस बचता, लेकिन अब सिर्फ साढ़े सैंतीस बचेगा क्योंकि मैं साढ़े बयासी करता हूं खर्चा। तो पच्चीस रुपए से मैं साढ़े सैंतीस रुपए पे आ गया, कितना ज्यादा खर्चा करने लगा? पच्चीस दस पैंतीस और दो सैंतीस, साढ़े बारह रुपए ज्यादा करने लगा। कितने में? पच्चीस में से इंटू हंड्रेड, पच्चीस चौका सौ और आपके पास चार से मल्टीप्लाई कर लिए, चार पंचे बीस, बारह चौका अड़तालीस और दो पचास, यानी कि पचास प्रतिशत आपके पास सही आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? क्या दूसरा टाइप सबको समझ में आ रखा है? आसान है, इजी है, कर पा रहे हैं? नोट कर लीजिए एक बार, ठीक है, कर पाए?
हो गया। एक बार ध्यान से समझ लो कि किसको नहीं समझ में आया। सबको समझ में आया ना ये? क्योंकि हाँ भाई सबको समझ में आया तभी असली मजा आएगा, ऐसे सिर्फ नॉर्मली मजा नहीं आएगा। ठीक है, सबको समझ में आया ना ये बात? तो सौ रुपया था, पचहत्तर पहले मैं खर्चा कर रहा था, इतना बच रहा था। अब यहाँ पे बीस रुपया बढ़ा, इतना इससे बढ़ा, और मैं यहाँ पे भी इतना कर रहा हूं। क्या सबको क्लियर हो पाया? ठीक है, चलिए अब हम टाइप टू को भी इंड कर रहे हैं। टाइप टू में बस आपके पास यहीं तक के क्वेश्चन आते हैं। टाइप थ्री बहुत बेहतरीन है और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतर तरीके से आपको टाइप थ्री वाला क्वेश्चन आता है, जो कि सिर्फ आपके पास ये वाला है, जहां पे मेरे पास वो रेशियो वाले चेंजेस बताता है कि अगर मैं किसी के हर में इतना चेंजेस कर दूं, किसी के अंश में इतना चेंजेस कर दूं, तो कैसे कैसे क्या क्या होगा। मिक्सचर एलिगेशन बिल्कुल सारे चैप्टर आएंगे, पहले PERCENTAGE होगा, फिर रेशियो होगा, फिर चारे चैप्टर होंगे। मुझे टाइप और सारी चीजें पढ़ाने दीजिए तो आपको आपको मजा भी आए, आपको सारी चीजें क्लियर भी हो पाए और आपको बेहतर रिजल्ट निकाल के लाओ। ठीक है, तो टाइप वाइज पढ़ाऊंगा तभी आपको असली मजा आएगा। बताइए भैया कैसे कर पाएंगे इस क्वेश्चन को। किसी भिन्न के अंश में ट्वेंटी परसेंट की वृद्धि हुई है, अगर अंश में ट्वेंटी की वृद्धि हुई है और हर में पांच की कमी हो रही है तो नई भिन्न आपके पास इतना हो जाता है। तो आपसे पास कहता है ये बताओ कि पुरानी वाली भिन्न क्या होगी। हिमांशु, कोई भी बच्चा बात करना हो इस नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा, जो छह सौ तीस हमारे पास कॉलिंग नंबर नीचे भी दिख रहा है आपको, उसी नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा, जो भी मैसेज होगा बात हो जाएगा बच्चा। ठीक है, एसएससी सीएचएसएल की तैयारी कर रही है तो बेस्ट प्लेटफॉर्म पे बच्चा आपको आप हो और बेहतरीन तरीके से आपको यहाँ पे सारी तैयारी करे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी कुछ बच्चों का आ रहा, समझिएगा। देखो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका कि हम PERCENTAGE को पहले से ही लेकर चलते हैं, पहले से ही हम PERCENTAGE को मान के चलते हैं। जैसे बीस परसेंट की वृद्धि हुई यानी कि एक सौ बीस में मान लूंगा, एक्स बटे वाई नहीं लेके हंड्रेड एक्स और हंड्रेड वाई लेके चलूंगा। बीस की वृद्धि पहले से ही एक सौ बीस मान लूंगा, पांच की कमी तो मैं इसको पंचानवे मान लूंगा, और अब मेरे पास भिन्न हो गया पांच बटे दो, यही है, पक्का है। अच्छा अब काटो पीटो आराम से करो, आप पांच से काटोगे तो ये उन्नीस आ जाएगा, पांच से काटोगे तो आपके पास पांच दूनी दस, पांच चौका बीस, ये आ गया। और कुछ कट पिट रहा जरा देख लो एक बार, नहीं कट रहा तो भाई क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। इधर एक्स बटे वाई बराबर उन्नीस से पांच का मल्टीप्लाई, उन्नीस से पचान पंचानवे और चौबीस का दो का मल्टीप्लाई तो चौबीस दूना अड़तालीस है ऑप्शन में सी। आया समझ में? पक्का है? क्लियर हो पा रहा है कि कैसे कर पा रहे हैं Ashish, Suraj and all of you? Clear है भाई सभी का कैसे कर पा रहे हैं? ये ऐसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं भिन्न वाले में, तो मुझे ये करके दिखाओ भाई सभी लोग। चलिए अब ये वाला जरा मुझे बताइए कि ये वाले में हम क्या प्लान सोच पाएंगे और कैसे कर पाएंगे।
ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, सेम उसी का क्वेश्चन है, आपको अपने हिसाब से सोचना है, ठीक है चलने दीजिए, आपको अपने हिसाब से सोचना है कैसे कर पाएंगे और क्या सोच सकते हैं हम। बढ़िया बात है, 20% की वृद्धि तो मैं पहले से ही 120 लेके चलूंगा, उसके बाद 20 की कमी तो मैं इसको 80 ले लूंगा, बराबर मेरे पास चार बटे पांच आ रहा, 20 चौका 80, 20 पंचे सौ। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, x बटे वाई बराबर चार चौका सोलह और पचपन पच्चीस। अब जानते हो बच्चा ये क्या आ रहा है, सोलह बटे पच्चीस आ रहा है ना, कि आठ बटे पंद्रह आ रहा है। 20 की वृद्धि यानी 120 और 20 की कमी यानी कि आपके पास 80 बराबर चार बटे पांच हो रहा है। तो अच्छा ठीक है, यहां सही कर लो, 20 चौका अस्सी, 20 छक्का एक सौ, या फिर आपके पास इसको मैंने किससे काटा था, 40 से काट दीजिए, 40 दूनी अस्सी और 40 तिया एक सौ बीस, चार दूनी आठ और पांच तिया पंद्रह, आठ बटे पंद्रह, ऑप्शन नंबर बी आएगा। ठीक है, 40 से हमने काटा था। तो ये हमारे पास तीसरे टाइप का क्वेश्चन था जो परीक्षाओं में ज्यादातर पूछा जाता है, और तीसरा टाइप हमारे पास क्लियर भी होना चाहिए कि हम कौन-कौन से टाइप को पढ़ रहे हैं, कैसे कैसे टाइप्स हमारे पास आते हैं और कैसे कैसे टाइप्स हमारे पास पूछे जाते हैं। क्या चौथे टाइप पे चला जाए? अलग अलग जब टाइप के मैं क्वेश्चंस करा दूंगा तो आपको ये चीज कंफर्म हो जाएगी कि यार इस टाइप में ऐसा आ रहा है, इस टाइप में ऐसा आ रहा है, इस टाइप में ऐसा आ रहा है। हम चौथे टाइप पे चलते हैं आपके पास, और चौथे टाइप में आपके पास ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ऐसे क्वेश्चन मतलब कैसे कि किसी के वेतन में पहले वृद्धि हुई फिर कमी हो गई, बताओ कितना परिवर्तन हुआ। और मुझे लगता है कि आप सभी इस चौथे टाइप के लिए एक तरीका तो जानते होंगे। कौन सा तरीका? X plus minus Y plus minus X Y upon hundred. क्या सभी लोग ये तरीका जानते हो? इसमें किसी बालक बालिका को कोई परेशानी? सब ये जानते हो ये तरीका, कोई परेशानी, किसी को कोई दिक्कत नहीं। ये तरीका कहां लगाते हैं? जब किसी भी एक चीज में कुछ वृद्धि होती है, कुछ कमी हो जाए, या दोनों ही कमी हो जाए, या दोनों ही वृद्धि हो जाए, तब मैं ये तरीका लगाता हूं, और आप सभी ये तरीका जानते होंगे। तो पहले 20 की वृद्धि फिर 20 की कमी, तो प्लस और माइनस, माइनस ही आएगा, ठीक है, ये दोनों कट जाएगा, ये जीरो जीरो कटा, दो दूनी चार, माइनस चार यानी चार की कमी। अच्छा एक चीज समझिएगा, हमें रटा भी होना चाहिए कई सारी बातें। अच्छा ये बताओ, अगर 10 की वृद्धि और 10 की कमी होती तो आंसर कितना परसेंट आता? किसी भी चीज में अगर मैं 10 की वृद्धि कर रहा हूं और उसी सेम चीज में मैं 10 की कमी कर रहा हूं तो आंसर कितना आता? जरा कमेंट बॉक्स में जोरदार तरीके से एक बार हुंकार भरिए। तो प्लस दस माइनस दस यानी सीधे डायरेक्ट एक इंटू एक यानी माइनस एक आ जाता। और इसी के साथ एक बार बम फूटना चाहिए भाई बच्चों के साथ, जो नया बच्चा सब्सक्राइब करना चाहिए और बेल आइकन पे जरूर क्लिक होना चाहिए। हम आज इसी के अगले गाने क्वेश्चन पे चलते हैं, यानी कि ये कौन सा टाइप हमारा चल रहा है, चौथा टाइप चल रहा है। चौथा टाइप के अगले क्वेश्चन यानी आज का तेईसवां नंबर का क्वेश्चन। धीरे धीरे टाइप वाइज में क्वेश्चंस हमारे पास अच्छे लेवल के आते जाएंगे ताकि हम CGL pre, CHSL pre, MTS pre एक भी नंबर से एक भी क्वेश्चन छोड़ना जाए भाई।
पक्का है? आओ जरा सा। 20 परसेंट की वृद्धि हुई 10 की कमी हुई, शुद्ध प्रतिशत या कमी क्या हो सकती है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। सीजल का क्वेश्चन है, आसानी से कर सकते हैं। 20 की वृद्धि 10 की कमी, माइनस बीस गुणे दस बटा सौ। क्लियर? कटा ज़ीरो ज़ीरो कटा। 20 में से 10 घटा दोगे 10 आ जाएगा, 10 में से 2 घटा दोगे 8 आ जाएगा। अब बताओ बढ़ रहा है कि घट रहा है? तो कहोगे सर जी प्लस में आ गया ना तो बढ़ेगा, और अगर माइनस में आ जाता तो घटेगा। अभी मार खाओगे संदीप कुमार जिसका माइनस में आंसर आ रहा है, तो प्लस में आएगा, माइनस में नहीं आएगा। क्लियर हो पाया? सभी का आ रहा है, कर पा रहे हो आसान से। चौथा टाइप इसी टाइप पे जाता है। देखो अभी मैंने एक जो पूछा था आपके आंसर आ गए, देखे किसको याद भी अभी तक नहीं हुआ, क्योंकि कुछ ऐसे नए बच्चे जो ये सारी चीजें नहीं जानते, जो पुराने बच्चे जो तो भयंकर तरीके से सारी चीजें जानते। और सबने सीएचएसएल का फॉर्म भर दिया ना, और सीजीएल का फॉर्म भी भर दिया सबने, पक्का है? ठीक है, नहीं भरा हो भैया भर लेना, जितना ज्यादा आपके पास एग्जाम डेट नजदीक आएगा, मतलब फॉर्म भरने के लिए उस समय आपको और दिक्कत होगा, सर्वर एकदम खत्म हो जाता है, फिर फॉर्म भी नहीं भर पाओगे। सभी भर दीजिए सीएचएसएल का फॉर्म भी और सीजीएल का फॉर्म भी। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, सेम उसी का एक और लेवल। अब सोचो ये एमटीएस में आया हुआ था, सेम उसी से थोड़ा सा आगे एमटीएस में। बिल्कुल डेली तीन बजे क्लास चलती है बच्चा सीजीएल और सीएचएसएल के लिए, एमटीएस के लिए। आइए बताइए जल्दी से। सौ रुपए का, यहाँ पे एक चीज क्या जोड़ दिया कि सामान सौ रुपए का है प्रभु, दस की वृद्धि दस की कमी, ये बात नहीं, दोनों वृद्धि, वाह बेटे वाह मौज कर दी, दस की वृद्धि फिर दस की और वृद्धि, कुल वृद्धि कितने की? यहाँ कमी नहीं है, कुल वृद्धि कितने की, पहले दस की वृद्धि दूसरा हो दस की वृद्धि। और, और अब देखो 121 वाले गलत हो, पूछो कैसे, ये नहीं पूछा कि अब पैसा कितना हो गया, पूछा कितना वृद्धि हो गया। तो वृद्धि कैसे निकालेंगे, पहला भी बढ़ा है दस, दूसरा भी बढ़ा है दस, फिर दस गुणे दस बट्टे सौ करोगे कि नहीं करोगे? अरे इतना तो मन में ही हो जाना चाहिए। बीस और एक इक्कीस, यानी कुल वृद्धि इक्कीस की हुई है। अब पैसा एक सौ इक्कीस हो जाएगा, यानी कि चौथा टाइप भी क्लियर हो रहा है। हम इसके अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन भी एमटीएस का है 2011 का। कपड़े का मूल्य 25 परसेंट कम कर दिया गया, बिक्री बढ़ा दी गई 20 परसेंट, सकल प्राप्ति पर क्या प्रभाव है, यानी फाइनल क्या मामला है। और अच्छा पांच सौवां लाइक आप लोगों ने ठोक दिया था क्या? हम बोल नहीं पाए चार सौ निन्यानवे पे, जल्दी हो गया था शायद। ठीक है, चलिए बताइए क्या लगता है जनता को, क्या हो सकता है इसका आंसर? और और ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है, आ सकता है। पच्चीस कम हुआ बीस बढ़ा, तो माइनस पच्चीस और बीस बढ़ा है तो माइनस और प्लस का मल्टीप्लाई तो माइनस ही आएगा। पच्चीस गुणे बीस बटे सौ, बीस पंच सौ, पचपन पच्चीस, ठीक है। और बीस में से पच्चीस घटाओगे तो माइनस पांच आएगा, और माइनस पांच ये भी है, तो पांच और पांच दोनों माइनस में बोले तो भैया दस प्रतिशत की कमी। अरे क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? हुआ ना दस प्रतिशत की कमी कर पाए। ये आपके पास अगला क्वेश्चन था टाइप फोर वे का। अगला क्वेश्चन आइए, सत्ताईस के बाद छब्बीस, फिर आएंगे अट्ठाईस। बिल्कुल विशाल, कैसे कर पाएंगे इसको? किसी वस्तु के मूल्य में आर परसेंट की वृद्धि होती है, बाद में आर की कमी हो गई। यदि वस्तु का अंतिम मूल्य एक रुपया है तो स्टार्टिंग वाला मामला क्या था? अरे वाह, ठीक है, बढ़िया है, शानदार है, जिंदाबाद है। जल्दी से बताइए कैसे कर पाएंगे। और अरे और बताइए, और बताइए कि किसका आंसर कितना आइए, सबके आंसर आने चाहिए जोरदार तरीके से, किसी में भी कहीं भी कमी नहीं दिखना चाहिए। अब यहां थोड़ा गड़बड़ हो रहा है, कुछ बच्चे बता रहे हैं, कुछ बच्चे नहीं बता रहे हैं, कुछ बच्चे शांत बैठे कि नहीं ऐसे नहीं हो सकता, वैसे नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी अपना अपना दिमाग लगाइए और बताइए। आया भैया किसी का? डी आ रहा है, रट लिया है, आए रट लिया। और अच्छा मान लो एक रुपया नहीं कहता तो आप कैसे करते? आर की वृद्धि फिर आर की कमी, R minus R minus R गुणे आर बटा सौ, आप यही तो करते कि इसके अलावा और भी कुछ करते? अगर मान लो वो कुछ आपसे नहीं कहता तो आप इस क्वेश्चन को ऐसे ही करते, लेकिन आखिर हम क्वेश्चन को वैसे कैसे कर ले रहे हैं ये भी तो जानो, है ना, कि हम आखिर वैसे कर, ये दोनों कट जाएगा, minus R square upon hundred आपके पास आ जाता है। इतने परसेंट की क्या होती है आपके पास, इतने परसेंट की फाइनल हमारे पास कह सकते हैं कि वो होता, कमी हो जाता इतने परसेंट का। लेकिन फिर इसके बाद वाला मामला कैसे आया यार? आर की वृद्धि आर की कमी, अंतिम मूल्य हो गया। अगर वस्तु का अंकित मूल्य अं-, अंतिम मूल्य जो वो एक रुपया है तो आरंभ वाला मूल्य क्या था, इतने की कमी आई है, R square upon hundred percent की कमी आई। अब मैं आपको बेसिक से समझाता हूं। मान लो मेरे पास सौ रुपया था, मैंने दस की वृद्धि करा, दस की कमी करा, फाइनल मेरे पास कितना रुपया हो जाएगा मुझे ये बताओ। नॉर्मल सी बात, मेरे पास मान लो सौ रुपया था, कैसे करती दीपिका, नहीं आया। मेरे पास मान लो सौ रुपया था, अभी मैं आंसर वो नहीं बता रहा हूं, पहले नॉर्मल आपको समझा दूं। मैंने जो है दस प्रतिशत बढ़ाया और दस परसेंट घटाया, अब कितना रुपया हो जाएगा? आपको पता है कि अगर दस बढ़ा रहे हो सर, दस घटा रहे हो, तो आपके पास नॉर्मल सी ये बात आ जाती कि माइनस एक प्रतिशत कम हो गया।
है ना, सीधी सी बात है। माइनस एक परसेंट कम होने का मतलब है सौ में से एक कम हो गया, यही तो आप करते हो। फिर सौ माइनस एक प्रतिशत इसका निकाल दोगे तो सौ में से एक घटाओगे निन्यानवे हो जाएगा, यानी अब आपका जो पैसा वो निन्यानवे रुपया हो जाएगा। ये बात तो क्लियर है। तो जो PERCENTAGE घट आ रहा था उसको सौ में से घटा के इसी में मल्टीप्लाई कर रहे थे, तो जो PERCENTAGE आपका आ रहा है इसको सौ में से घटा के हम मल्टीप्लाई कर देंगे उस संख्या से। समझ पाए बालक कि नहीं समझ पाए? बोलो हाँ या ना, बोलो भाई साहब, समझ पाए? कोई परेशानी, कोई दिक्कत? तो अब ऊपर जरा देखो एक बार, आपके पास वही सारी चीजें आ जाएंगी कि नहीं आ जाएंगी? अब ऊपर एक बार देखो कितने की कमी हो गई। अच्छा, अंतिम मूल्य ही वो उतना दे रहा है, ये एक मिस्टेक हमसे हो गया कि अंतिम मूल्य उसने दिया हुआ है। अंतिम मूल्य, एक चीज उसने गलती, हमारे पास गलती ये हो गई कि मैं यहां पे निकाल रहा था कि फाइनल कितना प्राइस हो जाएगा और वहां पे उसने आखिरी प्राइस दे रखी है, यानी इस एक प्रतिशत की वैल्यू वो दे रखा है आखिरी प्राइस कि इतना है, मुझे चाहिए हंड्रेड परसेंट की वैल्यू। यानी सिंपल सी बात यह हो रहा है कि इतने की प्रतिशत की वैल्यू, आखिरी प्राइस मेरे पास जो इतना घटा है, यानी सौ में से इतना माइनस होने के बाद जो मेरे पास आया वो एक रुपया है, तो मुझे सीधे सीधे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू पूछा है कि हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, तब यहां मल्टीप्लाई होगा, यानी ह-, ये आपके पास दस हजार minus R square divide by hundred, और आपके पास हंड्रेड परसेंट की वैल्यू पूछा तो इंटू हंड्रेड, और आपके मतलब इंटू हंड्रेड नीचे करोगे, ये आपके पास इसकी वैल्यू आ गई। फिर आपको पूछा कितने की आप प्रारंभिक मूल्य बताओ, तो सीधे इसी का उल्टा करेंगे, यानी कि आपके पास आएगा दस हजार डिवाइड बाई डिवाइड बाई दस हजार माइनस are square, है ना, ये आपके पास आता। मैं एक बार पूरा रिपीट करता हूं, पहले बताओ कि थोड़ा मोड़ा आपके दिमाग लगा या नहीं लगा, ये बताइए थोड़ा सा मोड़ा। कमी होने के बाद की प्राइस दे रखी और कमी होने के बाद की प्राइस के बाद मुझसे पूछा गया है कि कितनी फाइनल प्राइस हुआ। रट लिया है, कोई दिक्कत नहीं, अगर रट लिया है तो नहीं। चलो एक बार फिर से फाइनली समझो, ये तो समझ गए ना कि आपके पास आर प्रतिशत की कमी, आर स्क्वायर बटे सौ की कमी आएगी। फाइनली ये समझ पाओगे ना कि आर स्क्वायर बटे सौ प्रतिशत की कमी आई है, इसमें कोई दिक्कत है? तो अंतिम मूल्य क्या होगा कि आप सौ में से आर स्क्वायर बटे सौ माइनस कर दोगे, यही तो अंतिम मूल्य आएगा। यानी अंतिम मूल्य जो आता है वो आता आपके पास दस square minus R square divide by सौ, यही आपके पास अंतिम मूल्य आता है ना। और मुझे चाहिए हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू मैं कैसे निकालूंगा? मैं हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालूंगा सौ अपान दस हजार minus R square into hundred percent की वैल्यू निकालनी है। अब देखो अभी भी डी आता, नहीं समझ पा रहे हैं तो ये ऑप्शन आते हैं, ये क्वेश्चन आते हैं, इनको रट लीजिए, यही आपके पास आंसर आएगा। और इसी के साथ पांच सौ निन्यानवे लाइक्स भी आपने पहुंचा दिया, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए, अट्ठाईसवां क्वेश्चन सीजीएल प्री का क्वेश्चन है। अब मैं जब कल सेशन लेकर आऊँगा तो उसमें नए थोड़े से क्वेश्चन ले लूँगा। मतलब कि नए क्वेश्चंस का मतलब क्या होता है? हाँ, नए क्वेश्चंस के मतलब का क्या होता है कि हम 2019-20 के भी क्वेश्चन उठा लेंगे। 20% तथा पुनः 20 की वृद्धि करी गई, 20 और 20 की वृद्धि करी जाए, टोटल सबको पता होगा 20 प्लस 20 प्लस 20 गुणे 20 बट्टे सौ। क्लियर है? अट्ठाईसवां क्वेश्चन ये आपके पास सिर्फ मैंने 28 ही टाइप कराए थे और 28 ही आपके पास बहुत जल्दी आप लोगों ने खत्म कर दिया, लेकिन कल मैं कोशिश करूँगा कि 28 के आगे और 50 करा दे और टाइप बढ़ा दे और टाइप के साथ और लेवल वाले क्वेश्चन करा दे, क्योंकि जैसे जैसे हमारे पास टाइप बढ़ते जाएगा लेवल बढ़ता जाएगा। लेकिन लेवल वाले क्वेश्चन कराने से आपको डर तो लगेगा नहीं, पक्का है ना, क्योंकि सिलेक्शन लेना तो भाई लेवल वाले क्वेश्चंस पढ़ना पड़ेगा। तो थोड़ा सा पेशेंस रख के पढ़िएगा, थोड़ा सा समझ के पढ़िएगा, थोड़ा सा बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, तभी आपको क्लियर हो पाएगा। थोड़ा सा भी अगर सोचोगे यार ये तो हाई लेवल करा रहे हैं, मजा नहीं आएगा, तो वही क्वेश्चन पेपर में आते हैं। तो उसको कैसे बढ़िया तरीके से कैसे कर पाएँगे, कैसे अच्छे तरीके से समझ पाएँगे, इस वजह से कल 3 बजे आप लोग लाइव जरूर आइएगा। कोशिश करूँगा कि PERCENTAGE को हम कल ही खत्म कर दें और आपको बेहतर दिला पाए। देखिए अगर आपको इसका चाहिए पूरा पीडीएफ तो एक बार हम चाहते हैं बच्चों को टेलीग्राम का लिंक, लिंक दे दीजिए, और टेलीग्राम का जब लिंक दे देंगे तो आपके पास सारी चीजें वहां पे पीडीएफ मिल जाती हैं। पीडीएफ वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। सारी पीडीएफ अभी तक जितने भी हमारे पास एसएससी क्लासेज है, सारी की सारी पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएँगी और हर पीडीएफ वहां से आप ले सकते हैं। ठीक है, पक्का है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, bye bye, good night, take care. अभी हम फ्री कोर्स लेकर चल रहे हैं, लेकिन हम यूट्यूब पे सीएचएसएल का कोर्स एक लेकर आएँगे, सीजीएल का हम क्रैश कोर्स लाएँगे जो पेड वाला हमारे पास होगा। ठीक है, चलिए थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, सागर सर की क्लास भी होगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। सागर सर अभी आपको, अ, एडवांस में कई सारे चैप्टर्स करा रहे हैं, अब मैं थोड़ा सा अरिथमेटिक कराऊँगा, फिर सागर सर फिर आपके एडवांस के सारी चीजें लेना शुरू करेंगे, मिलके आपको 3 बजे पूरी तरीके से समाप्ति करेंगे। ठीक है, चलिए लव यू ऑल, शेयर जरूर करिएगा, जरूर कराइएगा। Thank you so much guys.